नमस्कार, मैं हूं फरीन अंसारी और आप देख रहे हैं mobile news 24। केंद्र के लाए तीन कृषि कानूनों के खिलाफ दिल्ली की सीमाओं पर प्रदर्शन को 32 दिन हो गए हैं, लेकिन किसान अभी भी अपनी मांगों को लेकर डटे हुए हैं। सरकार ने इस आंदोलन को खत्म करने के लिए कई कोशिशें की, लेकिन अब तक कामयाब नहीं हो पाई। किसान संगठन कानून वापसी पर अड़े हुए हैं। उनका कहना है कि वो कानून में किसी भी तरह के संशोधन के लिए तैयार नहीं है। सरकार को इसे वापस लेना ही पड़ेगा। दरअसल संयुक्त किसान मोर्चा ने अपनी बैठक के बाद ऐलान किया है कि अपनी मांगों को लेकर 30 दिसंबर को किसान ट्रैक्टर रैली निकालेंगे, जो कि सिंघु बॉर्डर से लेकर टीकरी और शाहजहांपुर तक रवाना हो जाएगी। इस दौरान किसान कृषि कानूनों को रद्द करने के लिए मांग के साथ पूरे देश का इस आंदोलन में समर्थन करने की अपील करेंगे। वो इस रैली के साथ देशवासियों से अपील कर रहे हैं कि 30 दिसंबर को रैली में शामिल होकर किसानों के साथ नया साल मनाएं। हालांकि इससे पहले किसान सरकार के साथ मीटिंग के लिए तैयार हैं। 29 दिसंबर को सुबह 11 बजे ये मीटिंग होगी, लेकिन इस मीटिंग के लिए कुछ शर्तें रखी गई हैं और किसानों की वो शर्तें हैं कि तीनों कृषि कानूनों को वापस लेने के बारे में क्या किया जा सकता है, इस पर बात हो। मिनिमम सपोर्ट प्राइस यानी कि एमएसपी की कानूनी गारंटी पर बात की जाए। Commission for the air quality management ordinance के तहत सजा के प्रोविजन किसानों पर लागू न किए जाएं, यानी कि पराली जलाने को लेकर किसानों पर जो कार्यवाही की जाती है उसको पूरी तरह से खत्म कर दिया जाए। इसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी ऑर्डिनेंस बिल में बदलाव का मुद्दा भी बातचीत में शामिल हो। इतना ही नहीं, कृषि मंत्रालय के सचिव की ओर से भेजे गए पत्र के जवाब में मोर्चा ने अफसोस जताते हुए कहा कि इस चिट्ठी में सरकार ने पिछली बैठक के तथ्यों को छिपाकर जनता को गुमराह करने की कोशिश की है। सरकार को पिछली मीटिंग के बारे में गलत जानकारी नहीं फैलानी चाहिए और जिस तरह से सरकार के लोगों ने किसानों के आंदोलन को बदनाम करने की मुहिम चला रखी है, उसे भी बंद किया जाए। आपको बता दें, ये आंदोलन पिछले एक महीने से चल रहा है। इस दौरान किसानों की सरकार के साथ कई बार मीटिंग हुई, लेकिन कोई हल नहीं निकल सका। इस आंदोलन के दौरान होशियारपुर के एक किसान की हार्ट अटैक और तलवांडी साबो के किसान की ठंड से मौत हो गई। फिर भी ये आंदोलन अभी भी जारी है और 30 दिसंबर को ट्रैक्टर रैली की तैयारी हो रही है। तो ये थी किसान आंदोलन से जुड़ी इस वक्त की बड़ी अपडेट। ऐसी ही तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए आप अभी mobile news 24 को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब बटन के साथ लगे नोटिफिकेशन बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को भी प्रेस कर दें। साथ ही वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें।
शेयर करें ताकि आप रह सकें देश और दुनिया की हर बड़ी खबर से अपडेट।